Hello friends, welcome back to my YouTube channel sneha's biologos. आज हम लोग क्लास ट्वेल्व के यूनिट सेवन का चैप्टर फाइव पढ़ रहे हैं और उसमें आज हम लोग पढ़ेंगे वो सारे लॉज और वो सारे प्रिंसिपल जो monohybrid cross पर बेस्ड है। ठीक है, क्योंकि हम लोग monohybrid cross कैसे कंडक्ट करते हैं वो पढ़ चुके हैं और आपको मैं बता दूं कि monohybrid cross ही inheritance ऑफ वन जीन है। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ते हैं laws of inheritance given by the Mendel. तो मेंडल ने monohybrid cross कंडक्ट किए और उस आधार पे उन्होंने तीन postulate दिए। ठीक है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि तीन postulate दिए और उन तीन postulate से उन्होंने दो लॉज और दो प्रिंसिपल दिए। तो सबसे पहले postulate पढ़ लेते हैं। उन्होंने postulate वन दिया, postulate टू दिया और postulate थ्री दिया बेस्ड ऑन monohybrid cross. तो क्या था postulate वन, उसको देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। According to postulate one given by Mendel, each genetic character is controlled by a pair of unit factor now commonly known as allele और allelomorphic factor. हमने आपको बताया कि factor क्या होते हैं, तो आज हम जिस चीज़ को जीन कह रहे हैं उसी को मेंडल्स ने क्या कहा था, factor कहा था। ठीक है, क्योंकि मेंडल जीन को डिटरमाइन नहीं कर पाए थे, उनका एग्जैक्ट नेम नहीं दे पाए थे, क्योंकि जीन शब्द का नाम जोहानसन महोदय ने लिया है। तो क्या कह रहा है ये postulate one, each genetic character is controlled by a pair of unit factor, है ना। जैसे सपोज दैट हम टी लिखते हैं या फिर हम स्मॉल टी लिखते हैं, तो ये क्या है, ये एक unit factor है और ये स्मॉल टी भी ये, सपोज दैट हम कैपिटल वाई लिखते हैं तो ये एक unit factor है और स्मॉल वाई लिखते हैं तो ये भी एक unit factor है। तो उन्होंने क्या कहा कि each genetic character is controlled by a pair of unit factor, यानी जो भी unit factors है वो क्या है, पेयर में है और genetic characters का कंट्रोल इन्हीं पेयर ऑफ unit factors से होता है। और क्या होता है, ये जो unit factors के पेयर है इसे हम लोग कॉमनली एलील के रूप में जानते हैं या एलेलोमॉर्फिक पेयर्स के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, एक बार अगेन बोल देती हूँ, each genetic character is controlled by a pair of unit factor now commonly known as allele और allelomorphic pair. ठीक है, अब postulate टू आप देखिए उन्होंने क्या कहा था मेंडल्स ने, when two dissimilar unit factor, अभी हम लोग unit factor की बात कर रहे थे। ठीक है, तो आप समझिए कि unit factors जो होते हैं या फिर जो एलील होते हैं, ठीक है, जो एलील होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है होमोजाइगस एलील और दूसरा होता है हेटेरोजाइगस एलील। होमोजाइगस एलील होते हैं और दूसरा होता है हेटेरोजाइगस एलील। ठीक है, तो होमोजाइगस एलील क्या होंगे, जिस जो जिसमें जो दो unit factor होते हैं वो सिमिलर होंगे, या तो कैपिटल डबल टी या तो स्मॉल डबल टी, अगर अगर हम इसे डी लिखते हैं तो कैपिटल डबल डी या स्मॉल डबल डी। तो ये सारे होंगे होमोजाइगस unit factor. इसी को हम लोग बोलेंगे सॉरी होमोजाइगस एलील, और इसी को हम लोग dissimilar sorry similar unit factor कहेंगे। हेट्रोजाइगस एलील हम किसे कहेंगे, जहां पर दो unit factor जो पेयर में रहते हैं वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे, सेम होंगे तो उसे होमोजाइगस, और इस तरह अगर वो डिफरेंट रहेंगे तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, हेट्रोजाइगस। जैसे एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी है ना, एक कैपिटल वाई एक स्मॉल वाई, तो ये सारे क्या होंगे, हेट्रोजाइगस एलील होंगे। तो उन्होंने कहा when two dissimilar unit factor, it means heterozygous allele are present in a single individual, जब वो किसी सिंगल इंडिविजुअल में प्रेजेंट होंगे, only one is able to express, तो इन दो हेट्रोजाइगस unit factor में सब सिर्फ इन दोनों में एक ही खुद को क्या कर पाता है, एक्सप्रेस कर पाता है, और दूसरे खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, है ना। Only one is able to express and other is not. The one that is express itself is the dominant unit factor, यानी पेयर ऑफ unit factor में वो unit factor जो खुद के ट्रेट्स को एक्सप्रेस कर पाता है उसे हम लोग dominant unit factor कहते हैं, and the other which fail to express is the recessive unit factor. तो अगर हम एग्जांपल टी और टी लेंगे तो capital T dominant unit factor कहलाएगा और स्मॉल टी क्या कहलाएगा, recessive unit factor, ठीक है, recessive unit factor कहलाएंगे। तो ये था postulate two. When two dissimilar unit factors are present in a single individual, only one is able to express and other is not. The one that is expressed itself is the dominant unit factor and the other which failed to express is the recessive unit factor. तो ये दो postulate दिए थे और इन्हीं दो postulate को कलेक्टिवली Law of Dominance कहा जाता है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा कि what is the law of dominance and तो आप ये दोनों postulate अगर लिख देंगे तो वही Law of Dominance है। और अगर आप इसे शॉर्ट करके अच्छे से लिख सकते हैं, लिखना चाहते हैं तो इसे आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। Law of Dominance या Principle of Dominance को आप पॉइंट वाइज ऐसे भी लिख सकते हैं, आपके एनसीईआरटी बुक में काफ़ी सटीक दिया हुआ है। Characters are controlled by discrete units called factors, जैसे कि टी एक फैक्टर था मैं भी बताएं, या फिर टी, ये सब फैक्टर्स है, ठीक है। And most importantly factors occurs in pair, और ये हमेशा पेयर्स में ही रहते हैं और जेनेटिक करेक्टर्स को कंट्रोल करते हैं। Third one is the in a dissimilar pair of unit factor, मैंने अभी बताया था dissimilar pair of unit factor को हम लोग हेट्रोजाइगस एलील कहते हैं। One member of pair dominates, जो डोमिनेट्स कहते हैं उसे हम लोग डोमिनेंट्स कहते हैं, and the other recessive, है ना। क्यों हम यहाँ dissimilar pair of unit factor लिखते हैं? कहा क्योंकि similar pair of unit factor में क्या होते हैं, recessive अगर रहेंगे, recessive unit factor भी सिमिलर में रहेंगे तो वो अपने को क्या कर लेते हैं, एक्सप्रेस कर लेते हैं। इसलिए यहाँ पर हम सिर्फ क्या लिखे हैं, dissimilar pair of unit factor. तो ये तीन जो आपके पॉइंट वाइज हैं वो Law of Dominance या Principle of Dominance का काफ़ी परफेक्ट एक्सप्लेनेशन है। ना हम लोग postulate 3 पढ़ते हैं जिसे हम लोग प्रिंसिपल्स ऑफ segregation और purity of gametes भी कहते हैं। Postulate 3 यानी प्रिंसिपल और law of segregation और purity of gametes. जैसे कि हम लोग सब जानते हैं segregation का मीनिंग ही होता है separation. So let's see what is according to this law. Okay, when any individual produce gametes, है ना, the alleles segregate, uh, और separate. हम जानते हैं कि हमने देखा था, बार-बार देखा था, चाहे हम एफ, अगर हम monohybrid cross की बात करें, एफ वन जनरेशन में आपने देखा था कि जो पेरेंट्स होते हैं, ठीक है, और चाहे डबल डी हो या स्मॉल डबल डी हो, तो उसमें क्या हो रहे हैं कि वो क्या कर रहे हैं, क्रॉसिंग के पहले उनका gametes क्या हो रहा है, सेपरेशन हो रहा है। इस तरह से gametes क्या हो रहे हैं, separate हो रहे हैं। तो बस यही है क्या आपका Principle of segregation और अब segregation. और आप एफ टू जनरेशन में भी आप देखेंगे कि, अ, हेट्रोजाइगस कंडीशन में जो एलील थे डी डी और डी डी ऐसे ही थे, तो उनका भी क्या हुआ, गैमेट सेपरेशन हुआ, है ना। तो यही कह रहा है आपका, अ, Principle of segregation, ठीक है। क्या कह रहा है, when any individual produce gametes the allele segregate और separate. एलील क्या होते हैं, segregate होते हैं और separate होते हैं as a unit factors. So each gamete receive only one member of the pair of alleles. और डेफिनेटली वो, ए, जो एलील पेयर के सिर्फ एक ही मेंबर को क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, है ना। And the paired condition is restored by random fusion of gametes during fertilization. और ये जो पेयर्ड कंडीशन था वो फिर से रिस्टोर्ड हो जाता है, कब, जब उनका रैंडम फ्यूजन होता है fertilisation के समय, और ये फिर से क्या होता है, पेयर्ड कंडीशन क्या हो जाते हैं, रिस्टोर्ड हो जाते हैं। जैसे ये पेयर्ड कंडीशन रिस्टोर्ड हो जाता है, है ना, इस तरह बार बार वो पेयर कंडीशन क्या हो जाते हैं, रिस्टोर्ड हो जाते हैं। तो यही है law of segregation और separation. Basically the law of segregation, okay, demands that each gametes randomly receive either the either the tall or the dwarf unit factor. क्योंकि मेंडल्स ने क्या किया था, इसे monohybrid cross के बेस पे किया था, तो उन्होंने ये बताया था कि टॉल और ड्वार्फ unit factor को रैंडमली क्या करते हैं, रिसीव करते हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट इस, इस मतलब लॉ का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, alleles do not show any blending. उन्होंने बताया था कि एलील्स में किसी तरह की ब्लेंडिंग नहीं होता है, यानी अगर उन्होंने टॉल और ड्वार्फ प्लांट को लेकर, है ना, टॉल और ड्वार्फ प्लांट को लेकर क्या कराया था, monohybrid cross कराया था। तो दोनों ही जनरेशन, पहले जनरेशन में तो सारे टॉल हुए और दूसरे जनरेशन में क्या हुए कि तीन टॉल हुए एक ड्वार्फ हुए, यानी टॉल जो भी ऑफस्प्रिंग होंगे वो या तो टॉल होंगे या ड्वार्फ होंगे, उन दोनों के बीच यानी मीडियम साइज का कोई नहीं होगा, यानी एलील्स का ब्लेंडिंग नहीं होता है, ठीक है। यही था Principle of segregation और purity of gamete. लेकिन क्या ये प्रिंसिपल एग्जैक्टली सही था, है ना? तो हर, हम जानते हैं कि हर चीज़ का एक्सेप्शन होता है और साइंस में इसका भी एक्सेप्शन था और इसी एक्सेप्शन को हम लोग इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आप लोग ज़रूर इस कनेक्टेड रहिए चैनल से। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इनकम्प्लीट डोमिनेंस पढ़ेंगे, टेस्ट क्रॉस पढ़ेंगे, ओके, को डोमिनेंस पढ़ेंगे जिस, जिसके थ्रू ब्लड ग्रुप का inheritance होता है, तो वो सारा हम लोग पढ़ेंगे। देन आफ्टर हम लोग क्या कहेंगे, टू factor cross या डायहाइब्रिड क्रॉस या फिर inheritance ऑफ टू जीन पढ़ेंगे। तो अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। Thank you.